हार के बाद विराड कोली ने प्रेस कॉंफरेंस की खुद आया प्रेस कॉंफरेंस में धोनी को बिल्कुल सही खेल दिखाया एक छोर पर टिके रहना जरूरी था विराड कोली ने महिन सिंग धोनी की का बचाव किया है और कहा है कि एक छोर पर विकेट का टिके रहना जरूरी था इसले महिन सिंग धोनी ने वही काम किया जो उनसे उमीद की जा रही थी हार के बाद धोनी पर बोले हैं कफ्तान कोली धोनी ने बिलकुल सहीख खेल दिखाया तो रिशबपन्थ का बचाव क्या महें सिंग धोनी का बचाव क्या एक छोर पर ठिके रहना जरूरी था दोनी के बचाप में कफ्टान कोली कह रहे हैं आप समद सकते हैं उन्होंने यहां तक भी कहा कि हार की जिम्मधारी हम खराब जो बल्ले बाजी चुए उससे हम मैच आ रहे हैं वीरुबाजी दोनी का defendant कर रहे हैं दोनी को कि रिशेपन को defendant कर Какप्टान की आप यह पॉइंट आट नहीं कर सकते हैं इस ख्लाडी के वज़ा से आ रहे हैं लेकिन मैं मैं नेजमेंट पर सवाल उठा रहा हूं कि आपको पहले दोनी को बेजना चाहिए था क्योंकि वह तो अंतता खेले और उन्होंने खेलना ही था वह नंबर किस पर आएं वह फरक नही क्या उन्हें वह बचा सकते थे बिल्कुल बचा सकते थे क्योंकि जब वह उनके साथ खेलते हैं तो उनको समझाते हैं कि आप इसके इस ये शौट नहीं खेल सकते आप अभी जूरूरत नहीं इन शौटों की और वैसा करते हुए नजर आए हैं प्लेयर मेंस दोनी के साथ तो यही एक गलती मैं कहता हूँ कि जो शायद मैनेजमेंट से हुई है कि उनको अगर चार पर नहीं बेजना तो तो कम से कम पांच पर बेजते हैं वीरेन सहवाग इसके पहले कि मैं मैंचेस्टर जाओं उस बात को अंडरलाइन करना बहुत जरूरी है कि धोनी अच्छा खेले धोनी जैसा खेले उस जगे पर आगर किसी को भी वही खेल खेलना चाहिए था लेकिन बड़ी बात जो वीरेन सहवाग वो कह रहे हैं कि धोनी क वो क्यों नंबर चार पर नहीं भेजा गया क्यों धोनी को उपर नहीं भेजा गया क्यों रिशपपंद हार्दिक पंडिया और दिनेश कारति के बाद धोनी को टीम मैनेजमेंट लेके आया तो वीरेन सहवाग के मताबिक टीम मैनेजमेंट से गलती हुई है उनके बात मानन चाहिए और जब टीम मैनेजमेंट बोलते हैं इसका मतलब कप्तान कोहली, कोच रवी शासरी, बैटिंग कोच संजे बागर की नाम इसमें प्रमुक्ता से लिए जाएंगे क्योंकि वही लोग वहाँ बैट कर फैसले करते हैं